तो गाइस मैं आपको बता दूं कि जैसे कि जो प्रोफेशनल फिल्म होती हैं और जो डीएसएलआर के फीचर्स वगैरह होते हैं वो आप वीडियो में भी यूज कर सकते हैं, जो कि मैं आगे आपको बताने वाला हूं। जैसे कि आप प्रोफेशनल वीडियो शूट कर सकते हैं सिनेमैटिक वाली, और इसमें स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है, मगर मैं आपको आगे बताऊंगा कि आप कैसे स्टेबलाइजेशन को यूज कर सकते हैं अपने Realme 10 Pro Plus में। तो हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में आपको Realme 10 Pro Plus के अमेजिंग फीचर्स बताने वाला हूं कैमरे के, मतलब कि गाइस तो आज की जो वीडियो है इस वीडियो में आपको सारे फीचर्स को एक्सप्लेन करने वाला हूं और कुछ ऐसे हिडन फीचर्स भी बताऊंगा जो कि आपको नहीं पता होंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम एहसान है और आप देख रहे हैं tech to Ahsan channel. Guys सबसे पहले फीचर्स की बात कर लेते हैं तो फोन में कैमरा ओपन कर लेना आप, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको नाइट मोड मिल जाता है। तो देखो अल्ट्रा वाइड भी आप इसमें शॉट ले सकते हैं, मतलब कि नाइट मोड में गाइस जो फ्लेक्सिबल फोन होते हैं उनमें ही अल्ट्रा वाइड मिलता है, तो इसमें भी आपको अल्ट्रा वाइड मिल जाता है नाइट मोड में ही। और मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको फिल्टर भी मिल जाता है, तो आप अपने हिसाब से जो भी फिल्टर लगाना चाहते हैं नाइट मोड के अंदर में ही वो भी आप यहाँ पर फिल्टर लगा सकते हैं। अब यहाँ ऊपर साइड में आप देखेंगे तो आप जो नाइट मोड में होते हुए साइज वगैरह सेट करना चाहते हैं अपनी फ़ोटो की, तो उसका भी साइज सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे एक प्रो मोड मिल जाता है। अब यार जो जो प्रो मोड होता है ना, डीएसएलआर वाले फीचर्स लेके आ जाता है अपने साथ में। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं आईओएस को कम और ज़्यादा कर सकते हैं, या फिर शटर को कम ज़्यादा कर सकते हैं, या मैनुअल फोकस ऑटो फोकस कर सकते हैं। इससे जो आपकी क्वालिटी है ना फोटो की बहुत ज़्यादा इनहेंस हो जाती है और हाई क्वालिटी में आप पिक्चर ले सकते हैं। इन सभी का यूज करते हैं तो आप यहाँ पर वाइट बैलेंस भी मिल जाता है। अब गाइस अगले फीचर्स की बात करें तो यहीं पर आप ऊपर साइड देखेंगे टाइमर लगाना चाहते हैं आप नाइट मोड में, जैसे कि आप सिंगल हैं और आप पिक्चर क्लिक करना चाहते हैं तो यहाँ पर तीन सेकंड या दस सेकंड का टाइमर लगा सकते हैं, जिसके बाद में आप अपनी जो पिक्चर को ऑटोमेटिकली ले सकते हैं तीन सेकंड के बाद में। हाँ तो यार यहाँ पर नेक्स्ट जो फीचर है ना, स्ट्रीट मोड मिल जाता है। स्ट्रीट मोड मतलब गाइस इतने सारे इसमें फीचर्स मिलते हैं ना, मतलब फिल्टर मिलते हैं, इफेक्ट मिलते हैं कि आप क्या ही बताऊँ मैं आपको। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले सिक्सटीन एम एम में आप पिक्चर ले सकते हैं, मतलब कि आप अल्ट्रा वाइड या फिर वाइट या फिर नॉर्मल में आप करेंगे। और फिल्टर आप देखेंगे यहाँ पर तो इतने सारे भर भर के फिल्टर मिलते हैं, इनकी जो कैपेसिटी वगैरह आप यहाँ से देख सकते हैं, एडजस्ट कर लेना अपने हिसाब से चूज कर लेना। तो चलिए नेक्स्ट फीचर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर तो आपको वीडियो मोड मिलता है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर आप वीडियो मोड में टेन एक्स तक जूम कर सकते हैं, जो कि नॉर्मली है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं वाइड एंगल भी आपको वीडियो मोड के अंदर में ही मिल जाता है गाइस, तो आप वाइड मोड को भी इनेबल या आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पर फिल्टर भर भर के मिलते हैं, जैसे कि ब्यूटी मोड रीटच वाला ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, जो ब्यूटी है ना आपकी और ज़्यादा वीडियो के अंदर में ही आप एडजस्ट कर सकते हैं कि आपको कितना अच्छा आपका जो चेहरा फेस वगैरह स्मूथनेस चाहिए, या फिर सारा कुछ आप ब्यूटी में रिटच में कर सकते हैं। अब इसके बाद में देखेंगे आप फिल्टर मिल जाते हैं वीडियो मोड में ही। तो यार जो जो फिल्टर है ना काफ़ी कमाल के हैं। वीडियो मोड के अंदर में आप बोके इफेक्ट डाल सकते हैं, मतलब कि जो डीएसएलआर वाले फीचर्स होते हैं पीछे साइड में बैकग्राउंड ब्लर ब्लर दिखता है, अभी आप देख सकते हैं। इस तरह का आप अपने Realme 10 Pro Plus में भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखो जो बोके का साइज होता है, मतलब कि जो अपर्चर है उसे आप कम ज़्यादा करेंगे तो जो बोके का साइज है उसे कम ज़्यादा छोटा बड़ा भी आप कर सकते हैं इस वाले फीचर्स की मदद से। अब ऊपर साइड में थ्री डॉट में क्लिक करना, यहाँ से आप रेजोल्यूशन सेट कर सकते हैं कि आप 4K में वीडियो चाहते हैं तो यहाँ पर 30 FPS में कर लेना। यदि आप 1080p में शूट कर रहे हैं तो आप 60 FPS में भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब यार आपने वीडियो में कहीं सब्जेक्ट आपका बहुत ज़्यादा हिल रहा है, ढिल रहा है, मतलब कि आपका सब्जेक्ट एक जगह में नहीं है और स्पोर्ट वगैरह की आप वीडियो लेना चाहते हैं, इस तरह से हिल रहा है आपका जो सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर आपको ट्रैकिंग शॉट वाला फीचर्स मिल जाता है, जैसे कि आपका जो सब्जेक्ट है ना वो ट्रैक करके रखेगा यहाँ पर। तो आप जितने भी ऐसा हिल डोल लो या फिर स्पोर्ट वाला आप वीडियो शूट कर रहे हैं तो यहाँ पर ट्रैकिंग शॉट को आप यूज जरूर से करना। यहाँ पर एक और एआई वाला फीचर्स मिल जाता है, एआई को भी आप चालू कर लेते हैं तो आपका जो वाइट बैलेंस है या फिर जो पीछे साइड का डायनेमिक रेंज वगैरह होता है वो एडजस्ट कर लेता है एआई से, तो एआई को भी इनेबल कर लेना। इसके बाद में आप देख सकते हैं अल्ट्रा स्टडी वाले एक फीचर्स मिल जाता है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि आपको इसमें कोई स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है ओआईएस वगैरह, मगर आप अल्ट्रा स्टडी का यूज करेंगे ना तो जो आपकी वीडियो है वो बहुत ज्यादा कम सेकी हो जाती है। मतलब आप इस तरह से भी अपने फोन को हिलाएंगे डुलाएंगे तो उतनी ज्यादा सेकी आपकी पिक्चर नहीं आने वाली है, आपकी जो वीडियो बहुत ज्यादा स्टेबल आने वाली है। अब चलो अगले फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर फोटो मोड मिल जाता है जो कि नॉर्मल है, और आगे मैं ना आपको सेटिंग में काफी कमाल के फीचर्स बताने वाला हूँ। ये तो नॉर्मल फीचर्स है जो कि मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, क्योंकि आपको ना सारे जो फीचर्स हैं पता रहने चाहिए आपके फोन के। तो यहाँ पर वीडियो को स्किप नहीं करना है। अब आपको फोटो मोड में आ जाना सिंपली, और यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो मोड में आप 20x तक जूम कर सकते हैं। और यहाँ पर आप वाइड एंगल में लेना चाहते हैं कोई फोटो वगैरह, जैसे कि आप बड़ी जगह में फोटो वगैरह क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पर आप वाइड एंगल को भी ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं फिल्टर मिल जाते हैं यहाँ पर आपको, जैसे कि रीटच वाला ऑप्शन है, ब्यूटी वाला, इसमें भी आप रीटच कर सकते हैं, फेस वगैरह को ज़्यादा शाइनी करना है या फिर ग्लो वगैरह करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। अब ऊपर साइड में थ्री डॉट में क्लिक करिएगा आप, यहाँ पर आपको एचडीआर वाला ऑप्शन मिल जाएगा। अब एचडीआर वाला बहुत ज़्यादा आपको इफेक्टिव बना देता है आपकी फोटो वगैरह का, जैसे कि डायनेमिक रेंज वगैरह है, ऊपर साइड की बादल वगैरह आपके इस पीछे साइड से सन आ रहे हैं, तो एचडीआर मोड को आप चालू कर लेते हैं तो जो आपकी वाइट बैलेंस है, कहीं डार्क कहीं वाइट वगैरह, तो ये एचडीआर कंट्रोल कर लेता है और आपकी जो पिक्चर को और ज़्यादा इनहेंस कर देता है। तो आप एचडीआर को भी चालू कर लेना। अब यहाँ पर देखो टैप करना अपने कैमरे में और आप जो सब्जेक्ट पर टैप करेंगे और जो उसका वाइट बैलेंस होता है आपको वाइट करना है या फिर आपको डाउन करना है, मतलब नीचे करेंगे आप, तो जो आपका ब्लैक या वाइट आप यहाँ से सेट कर सकते हैं अपने फेस वगैरह में क्लिक करने के बाद में। ऊपर साइड में आप देखेंगे आपको इसका साइज वगैरह सेट करना है फोटो का, तो वो आप साइज वगैरह भी सेट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट फीचर्स आता है यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड। अब देखो जैसे कि मैं आपको बता दूं कि आपको वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आगे मैं आपको इंटरेस्टिंग फीचर्स बताऊंगा। अभी ये मैं नॉर्मल फीचर्स बता रहा हूँ आपको एक्सप्लेन करने के लिए कि आपको सारे के सारे जो फीचर्स हैं उनको पता रहना चाहिए कि क्या यूज होते हैं करके। तो देखो पोर्ट्रेट मोड मिल जाता है, पोर्ट्रेट मोड में भी आप ब्यूटी मोड, रिटच वगैरह कर सकते हैं, इसमें भी फिल्टर डाल सकते हैं। दो इफेक्ट यहाँ पर इंपॉर्टेंट वाले मिल जाते हैं, मतलब कि ये अलग से ही आपको मिलते हैं इस वाले फोन में। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप डायनेमिक बोके इफेक्ट वाला आपको एक फीचर्स मिलेगा। इसमें आप देखेंगे तो आपके जो पीछे साइड का बोके है ना वो डायनेमिक वाला आने वाला है, इसी के साथ में नॉर्मल वाला बोके भी मिल जाता है।
और यदि आप ये दोनों बोके को आपको कम ज़्यादा करना है तो आप इसे छोटा बड़ा जो बोके का साइज होता है, जो ब्लर वाला आपका अपर्चर होता है उसे आप कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ पर पोर्ट्रेट मोड में ही। अब यार यहाँ पर आप देखेंगे 108 मेगापिक्सल वाला एक फीचर्स मिलता है, मतलब मोड मिलता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपके फ़ोन में 108 मेगापिक्सल कैमरा है, तो यहाँ पर आप ये डेडिकेट आपको चालू करना पड़ता है 108 मेगापिक्सल की आपको पिक्चर लेना है तो, जैसे कि जो आपकी पिक्चर क्वालिटी है वो बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट फीचर्स की बात करें तो आपको मोर सेटिंग में आना है, मतलब मोर में आना है यहाँ पर, और मोर में आने के बाद में पनोरमा वाला ऑप्शन मिल जाता है जो कि आपको पता ही है। जैसे कि आपको बहुत ज़्यादा चौड़ी वाइड वाली फोटो वगैरह लेना है, बहुत ज़्यादा बड़ी कहीं जगह में गए हैं आप, वाइड एंगल में लेना है बहुत ज़्यादा 360 टाइप का गोल गोल, तो आप पनोरमा का यूज कर सकते हैं। अब अगले फीचर्स की बात करें तो आपको मोर सेटिंग में ही आना है और यहाँ पर देख सकते हैं आप मैक्रो शॉट मिल जाता है। मैक्रो मतलब पास से आप किसी चीज़ की पिक्चर लेना चाहते हैं, फ्लावर्स वगैरह की या किसी सब्जेक्ट वगैरह की, तो आप मैक्रो को यूज करना, जिससे कि आपकी फोटो बहुत ज़्यादा अच्छी आने वाली है। अब बात कर लेते हैं फिल्म मोड। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि प्रोफेशनल फिल्म मोड मिल जाता है, इसमें आपको डीएसएलआर वाले फीचर्स इसमें मिल जाते हैं, तो आप इसे देखो कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपर्चर वगैरह, आईओएसओ वगैरह, शटर वगैरह, यहाँ पर आप अपने हिसाब से सेट कर लेना, जैसे कि आपकी जो वीडियो क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ से इन्हेंस हो जाती है। अब यहाँ पर देखो स्लो मोशन मिल जाता है। स्लो मोशन में आपको वीडियो रिकॉर्डिंग करना है तो वो आप कर सकते हैं, आपको कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पर इंस्टॉल करने की। इसके बाद में टाइम लेस वाली वीडियो चाहिए आपको, जैसे कि एक घंटे की वीडियो है उसे आप दो मिनट पाँच मिनट में करना चाहते हैं, जैसे कि आपने इंस्टाग्राम वगैरह में देखा होगा ना, बहुत फास्ट वीडियो चलती है, वैसे आप टाइम लेस में कर सकते हैं। अब अगले फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर डुअल व्यू वीडियो वाला मोड मिल जाता है, मतलब कि आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा को दोनों को यूज करके आप अपनी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ब्लॉगिंग वगैरह करते हैं आप तो ये वाला डुअल व्यू वाला ऑप्शन आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकता है, इसे भी आप ट्राई करके ज़रूर देखना। अब यहाँ पर ग्रुप पोर्ट्रेट वाला फीचर्स मिलता है, मतलब कि आप चार पांच बंदे के साथ में पोर्ट्रेट सेल्फी लेना चाहते हैं तो यहाँ पर पोर्ट्रेट सेल्फी भी ले सकते हैं। बैकग्राउंड आपको बहुत अच्छा ब्लर आएगा और जो एजेस वगैरह रहेंगी आपकी पोर्ट्रेट में वो भी अच्छी आने वाली है यहाँ से पोर्ट्रेट ग्रुप से। हाँ तो अब अगले फीचर्स की बात कर लेते हैं गाइस। तो आपको अपने यहाँ पर कैमरा सेटिंग में चले जाना है, ऊपर साइड में क्लिक करके, और यहाँ पर सबसे पहले मिलता है वाटर मार्क। अब अपने फ़ोन में आप वाटर मार्क डालना चाहते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देखो कस्टम नेम डाल सकते हैं, अपना खुद का जो नाम है आपका वो डाल सकते हैं, फोटो में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए करके। इसके बाद में आप add to photo and video वाला ऑप्शन मिल जाता है, मतलब कि आप वीडियो में वाटर मार्क डालना चाहते हैं या फोटो में डालना चाहते हैं, यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद में नीचे साइड आएंगे आप, तो नीचे साइड में आप देखो मॉडल नेम आपका दिखाना चाहते हैं या नहीं दिखाना चाहते हैं फोटो में, वो आप सेट कर सकते हैं। जैसे कि Realme 10 Pro Plus है आपका, तो मॉडल नेम फोटो में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए वो यहाँ से सेट कर सकते हैं। इसके बाद में आप देख सकते हैं डेट एंड टाइम वाला भी फीचर्स मिल जाता है। यहाँ पर आप फोटो में डेट एंड टाइम दिखाना चाहते हैं या नहीं दिखाना चाहते हैं, या फिर जो फॉन्ट साइज़ होता है ना उसका कॉन्ट्रास्ट वगैरह साइज का वो कर सकते हैं आप, छोटा बड़ा, और जो पोजीशन है उसे लेफ्ट राइट करना चाहते हैं वो भी आप पोजीशन से सेट कर सकते हैं अपने वाटर मार्क की। अब आपको एक स्टेप बैक आना है सेटिंग में और यहाँ पर ग्रिड लाइन वाला ऑप्शन मिल जाता है। आप अपने फोटो में ग्रिड लाइन दिखाना चाहते हैं, नहीं दिखाना चाहते, मतलब कि एक सब्जेक्ट है आपका सेंटर में है या नहीं है, वो यहाँ से ग्रिड लाइन से पता चल जाता है। अब नीचे आइएगा आप, यहाँ पर शटर साउंड ऑप्शन को आप बंद करना चाहते हैं या चालू करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। मतलब आप पिक्चर क्लिक करेंगे तो वो एक साउंड आता है एक क्लिक वाला, तो वो उसे बंद कर लेना या फिर आप चालू भी कर सकते हैं। यहाँ पर फ्लिप सेल्फी वाला ऑप्शन मिलता है गाइस, जैसे कि आपने पिक्चर लिया सेल्फी वगैरह, अब आपने देखा आपने इस तरह से पिक्चर लिया था बट वो आप गैलरी में जाके देखेंगे तो आपकी जो सेल्फी है फ्लिप हो जाती है, मतलब पलट जाती है मिरर सेल्फी जैसे कि। तो आप इसे बंद कर लेंगे तो आपकी जो सेल्फी है वो जैसे आप लेंगे वैसे ही रहने वाली है। अब अगले फीचर्स की बात करें तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं शटर मेथड में आना आप, यहाँ पर आप देख सकते हैं दो ऑप्शन मिल जाते हैं। टैप टू क्लिक वाला ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर आपको, जैसे कि आप टैप करेंगे अपने स्क्रीन में कैमरे में तो आपकी जो पिक्चर है वो क्लिक हो जाने वाली है। और इसके बाद में आप एक पाम वाला ऑप्शन मिलता है, जैसे कि आप अपने हाँ इस तरह से दिखाएंगे हाथ कैमरे में तो आपकी जो पिक्चर है वो निकल जाएगी दूर, अपने फ़ोन को आप रख दो और आप इस तरह से करेंगे तो आपकी जो पिक्चर है ना वो निकल जाने वाली है। इसके बाद में आपको बैक आना है यहाँ पर सेटिंग में ही, और वॉल्यूम बटन एक्शन करके एक फीचर्स मिलता है, जिससे कि आप अपने वॉल्यूम बटन से फोटो को जूम कर सकते हैं, मतलब आप कैमरे में जूम आउट जूम इन कर सकते हैं या फिर पिक्चर क्लिक कर सकते हैं। अब यार यहाँ पर देखो क्विक लॉन्च वाला ऑप्शन मिल जाता है, मतलब वॉल्यूम बटन में आप सेट कर सकते हैं। आप वॉल्यूम बटन को प्रेस करेंगे डबल बार तो आपका जो कैमरा है वो ओपन हो जाता है क्विक लॉन्च की मदद से। आपका फोन बंद है और आपको जल्दी से पिक्चर निकालना है तो आप वॉल्यूम बटन को डबल प्रेस करना नीचे वाली बटन को, तो आपका जो कैमरा है ओपन हो जाएगा। तो I hope कि आज की जो वीडियो है आपको हेल्पफुल लगी होगी। आपको सबसे अच्छा फीचर्स कौन सा लगा कैमरे के अंदर में मुझे कमेंट करके जरूर बताना। यदि आपने Realme 10 Pro Plus के 30 प्लस अमेजिंग फीचर्स अंदर फोन के सेटिंग में क्या क्या अमेजिंग फीचर्स मिलते हैं वो नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो चेकआउट कर लेना जरूर से। और यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो प्लीज यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे चैनल में मिलते रहते हैं। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye, thanks for watching this video.